Hello friends, welcome back to my channel master crafter. Friends, आज के वीडियो में हम पाँच साल की बेबी के लिए एक yoke box pleated skirt बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो इस स्कर्ट को बनाने के लिए मैंने डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है और जो बॉक्स pleated skirt होते हैं उसमें थोड़ा ज़्यादा फैब्रिक लगता है, इसलिए हम इसको डेढ़ मीटर से बना रहे हैं। इस फैब्रिक को ओपन कर लेते हैं। इस तरीके से रहेगा ये। और अब हम साइड से पहले ऊपर के हिस्से के लिए फैब्रिक निकाल लेते हैं। यहाँ से हम फैब्रिक कट कर लेंगे। तो ये मैंने इसको यहाँ से डबल फोल्ड कर लिया है और इसकी लेंथ देख लेते हैं। इसकी लेंथ एट इंच है और ये डबल है। तो अब हम इसको कट कर लेते हैं। ये मैंने इसको कट कर दिया है और ये जो फोल्डेड साइड है ऊपर, इसको भी कट कर लेंगे। और ये जो रफ फैब्रिक है इसको कट कर देते हैं। इस तरीके से मैंने दो पार्ट कट कर लिए हैं और इसको अब हम फोल्ड करेंगे। उससे पहले इसकी लेंथ देख लेते हैं। तो इसकी लेंथ थर्टी सिक्स इंचेस है। इसको फोल्ड कर लेते हैं। और यहाँ से इसको कट कर लेंगे तो ये चार पीस हो जाएंगे। इसमें मैं लाइनिंग का फैब्रिक नहीं लगा रही हूँ। इसकी लेंथ देख लेते हैं। इसकी लेंथ एटीन इंचेस है और ये फोर पीसेस हैं। अब इसको हम एक बार और फोल्ड करेंगे इस तरीके से और इसके ऊपर हम मार्किंग करेंगे। तो ये मैंने साढ़े छः इंच लिया है।
और ऊपर से छः इंच लेंगे, साढ़े छः इंच भी ले सकते हैं आप। और एक बॉक्स बना लेते हैं। इसके बाद इसमें हम थोड़ा कर्व देंगे। नीचे से हम इसको फुल लेंगे जितना हमने लाइन ड्रॉ किया है, और ऊपर से इस लाइन से हम तिरछा मिलाएंगे नीचे तक। और अब हम इसमें हल्का सा कर्व देंगे, तो इसके लिए मैं ऊपर से एक इंच नीचे निशान लगा रही हूँ। और ये निशान लगने के बाद इसकी लंबाई कम हो जाती है, तो हम देख लेते हैं जितना हमने ऊपर किया है उतना ही हम नीचे निशान लगा लेंगे। और इस निशान से यहाँ तक मिलाएंगे इसको कर्व देते हुए, और नीचे भी इसी तरीके से मिलाएंगे। इसको डार्क कर लेते हैं। और अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये हमारा ऊपर का जो पार्ट है वो कट हो गया है और ये फोर पीसेस हैं। तो सबसे पहले हमें दो पीसेस लेने हैं, एक को हम सीधा रखेंगे और एक को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और ऊपर से सिलाई लगाएंगे और एक तरफ साइड से भी लगाएंगे। इसी तरीके से हम दूसरे पार्ट में भी करेंगे। तो दोनों पार्ट हैं जो वो अंदर की साइड सीधे हैं और ऊपर की साइड उल्टे हैं, ये हमें ध्यान रखना है। अब हम ऊपर से और एक तरफ साइड से सिलाई लगाएंगे क्योंकि हम एक तरफ इसमें जिप लगाएंगे।
तो अब हम ऊपर और साइड से सिलाई लगा लेते हैं दोनों पार्ट पर। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है साइड में एक तरफ और ऊपर। इसके बाद हम नॉचेस लगा लेते हैं क्योंकि ये मैंने कर्व किया हुआ था। नीचे से ये ओपन ही रहेगा क्योंकि हमें यहाँ से पलटना है इसको, और एक साइड भी ये ओपन ही है। अब हम इसको पलट लेते हैं, अच्छे से कॉर्नर निकाल देंगे। आप चाहें तो इसको लाइनिंग से भी कर सकते हैं, मैंने इसी फैब्रिक को लिया हुआ है। इसके बाद ऊपर से हम इस पर सिलाई लगा देंगे। इसके बाद हम इसमें ज़िप लगाएंगे। तो ज़िप हमें जहाँ से हमने सिलाई लगाई है वहीं पर लगानी है। यहाँ पर हम ज़िप लगाएंगे क्योंकि ये दोनों तरफ से स्टिच है। इस तरीके से हम इसको रखेंगे और सिंपल हमें दोनों पार्ट को ज़िप के साइड में लगाना है इस तरीके से, और सिलाई लगा देनी है। दोनों तरफ से सिलाई लगा देंगे। तो ये मैंने ज़िप अटैच कर दी है। आप चाहें तो ऊपर हुक भी लगा सकते हैं जिससे ज़िप ऑटोमेटिक स्लिप ना हो। इसके बाद हम इसको पलट देंगे और साइड में सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है और अब इसको सीधा कर लेते हैं। तो ये हमारे ऊपर का पार्ट रेडी हो गया है। इस तरीके से ज़िप रहेगी। और अब हम नीचे का पार्ट बनाएंगे। इस तरीके से हम नीचे की लेंथ देख लेते हैं। तो ये साढ़े पंद्रह इंच है और ये डबल थर्टी वन रहेगा। तो ये हमारा बचा हुआ फैब्रिक है और इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे। और अब इसकी लेंथ देख लेते हैं। तो इसकी लेंथ थर्टी सिक्स इंचेस है। तो इसके हम ट्वेल्व ट्वेल्व इंचेस के तीन पार्ट कट करेंगे।
आप अपने हिसाब से लेंथ रख सकते हैं। ये स्कर्ट बनाना बहुत ही इजी है और ये बहुत ही स्टाइलिश लगता है। इसको हम फ्रॉक पर भी बना सकते हैं और अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। और अब हम इन तीनों पार्टों को ज्वाइंट करेंगे। तो अब हम तीनों पार्टों को ज्वाइंट कर लेते हैं इस तरीके से। तो ये मैंने इसको ज्वाइंट कर दिया है। ये तीनों पार्ट ज्वाइंट हो चुके हैं। इसके बाद हम नीचे इसको डबल फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। पूरी लेंथ पर सिलाई लगाएंगे। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। और अब हम इस पर बॉक्स प्लेटेड बनाएंगे। ये देखने में थोड़ा टफ लगता है, लेकिन मैं इसको इजी वे में बता रही हूँ। तो इस तरीके से हम एक प्लेट बनाने के लिए कितना फैब्रिक लगेगा ये देख लेते हैं। हम इसको पकड़कर इस तरीके से रखेंगे। एक प्लेट हम इस साइड से करेंगे और दूसरी प्लेट इस साइड से करेंगे। इस तरीके से हमें बनाना है। नीचे भी इस तरीके से आना चाहिए। और अब हम इस पर मार्क कर लेंगे। प्लेट के साइड से मैंने एक इंच छोड़ा हुआ है। तो अब देख लेते हैं इसकी लेंथ कितनी है। तो ये जो पूरी लेंथ है एक प्लेट बनाने की वो एट इंच है। तो इसके बाद एट एट इंच पर हम निशान लगा लेंगे पूरी लेंथ पर। इसको हम पूरी लेंथ पर लगाएंगे। इसमें आप अगर निशान लगा लें तो ये बहुत ही इजी हो जाता है। तो ये जो हमारा निशान है इसके साइड से हम डेढ़ डेढ़ इंच पर मार्क कर लेंगे।
इस तरीके से डेढ़ इंच हम इस तरफ रखेंगे और डेढ़ इंच इस तरफ रखेंगे। आप चाहें तो सेंटर में भी मार्क कर सकते हैं। यहाँ भी हम डेढ़ इंच पर करेंगे। तो जो पूरी लेंथ है उसमें जो हमने मार्क किया है उसके दोनों तरफ डेढ़ डेढ़ इंच पर मार्क कर लेंगे हम। आप चाहें तो सेंटर में भी मार्क करते जाएं, जिससे हमें प्लेट बनाने में आसानी हो। इसमें सिर्फ मार्किंग का रहता है, आप अगर मार्क कर लेंगे तो प्लेट बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। सारी लेंथ पर निशान लगा लिया है और अब हम प्लेट बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस निशान से हम इसको पकड़ेंगे और सेंटर में रखेंगे। आप सेंटर में भी मार्क कर सकते हैं, जिससे आपको पता हो कि कहाँ पर प्लेट बनानी है, या आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। दोनों तरफ एक जैसी होनी चाहिए इस तरीके से, और इसको पकड़कर इस तरफ रखेंगे। इस पर पिनअप कर लें। इसको आप साथ में पिनअप करते जाएं। इसी तरीके से हम दूसरी प्लेट बनाएंगे। और इसको भी पिनअप कर देते हैं। आप चाहें तो साथ में स्टिच भी करते जाएं। मैं पहले इसको पिनअप करके बाद में स्टिच करूंगी। तो इस तरीके से हम इसमें प्लेट्स डालते जाएंगे और पिनअप करते जाएंगे। इसका जो ऊपर का राउंड था वो थर्टी वन इंचेस था, तो हमें ऊपर भी मेज़र करते जाना है कि हमारी प्लेट्स एक्स्ट्रा ना हो जाए। अगर एक्स्ट्रा हो तो हम उतना फैब्रिक कट कर सकते हैं। आप साथ में मेज़र भी करते जाएं। तो ये हमारी सारी प्लेट्स डल चुकी हैं और अब हम इसको राउंड करेंगे इस तरीके से, और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे।
इस तरीके से हमें इसको मेजर करना है पूरा राउंड और ये देख लेना है। और अगर एक्स्ट्रा हो तो हम साइड से कट भी कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेते हैं और ये पिंस निकाल देंगे। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है और अब इसको देख लेते हैं कि इसकी लेंथ कितनी है। तो इसकी लेंथ थोड़ी एक्स्ट्रा है क्योंकि हम इसमें सिलाई भी डालेंगे। तो इसको हम राउंड कर देते हैं और पलट लेंगे और साइड से हम इस पर सिलाई लगा देंगे। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है और इसको ओपन कर लेते हैं इस तरीके से। तो अब हम इसके ऊपर ऊपर का हिस्सा ज्वाइंट करेंगे। ये हमारे ऊपर का हिस्सा है, इसको हम इस पर ज्वाइंट करेंगे। तो ज्वाइंट करने का मैं आपको तरीका बता देती हूँ। तो ये जो नीचे का सर्कल वाला पार्ट है इसको हम सीधा रखेंगे और जो ऊपर का पार्ट है उसको हम उल्टा कर लेंगे इस तरीके से। ये मैंने ऊपर का पार्ट उल्टा कर लिया है और इसको सीधा रखा हुआ है। इसके बाद जो ऊपर का पार्ट है इसको हम इस तरीके से रखेंगे और स्कर्ट को हम इसके अंदर से डालेंगे इस तरीके से और इसको अच्छे से पिनअप कर लेंगे। तो ये मैंने इसको पिनअप कर दिया है पूरे राउंड पर और अब इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। तो ये मैंने इसके ऊपर सिलाई भी लगा दी है और अब हम इसको ओपन कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा स्कर्ट रेडी हो चुका है और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप इस पर प्रेस कर दीजिए तो ये सेट हो जाएंगी प्लेट्स। ये बहुत ही प्यारा लग रहा है और पहनने पर ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये हमारा box pleated yoke skirt ready हो चुका है। इस तरीके से इसमें ज़िप रहेगी। ये हमारे स्कर्ट का फाइनल लुक है। I hope आपको पसंद आएगा।
तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे channel master crafter को। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।